अलो दोस्तो वेलकम टू माई चैनल दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तो आज मैं बना रही हूं बिना उबाले राजमा एक ही कुकर में कैसे बनाते हैं तो चलिए रेसिपी देख लेते एक बार मैंने राजमा को बिगा कर ओवर नाइट बिगा लिया था अभी हम साफ पानी से दोलेते हैं इसको कुकर चड़ा देते हैं गैस पर ओईल डाल देते हैं इसमें एक टेबल स्वून में इसमें ओईल डाल रही हूं ओईल गरम हो गया है जीरा डाल देते हैं हाफ टीजपून इस पर हींग डाल देते हैं जीरा भूं गया हैन प्याज अदरक ल लस्ट का पेस्ट आल देते हैं इसमें इसमें मैंने दो प्याश, एक छोटा अध्रक का टुकड़ा और तीन-चार कली लस्टन के लिए थी उसका पेस्ट बना लिया है अच्छे से भून लेते हैं इसको प्याश हमारा अच्छे से भून गया है या जले नहीं इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं अब इसमें कुछ मसाले मिला लेते हैं एक टी स्पून मैं इसमें हल्दी डाल रहे हूं अधर टी स्पून डाल मेश डाल है निया पाउडर डाल हैं एक केबिल स्पून अच्छा से भून लेते हैं यह टमाटो प्यूरी बना ली है मुणने टीन टमाटर की प्योरी है इसमें दो हरी मिर्ष मिला ली थी मैंने, अच्छे से भी भूंक लेते से अच्छे से भूंक आया Himself ओप थी झालेमने ने इसमें कसुरी मिथी डाल देते है थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से भून लेते हैं इसको भी थोड़ा सा अब इसमें राजमा डाल देते हैं राजमा को डालकर हम दो ती मिनिट इसको भून लेते हैं राजमा को हमने दो ती मिनिट अच्छे से भून लिया है इसको अब इसमें पानी मिला देते हैं मैंने एक कटोरी राजमा लिया है तो मैंने इसमें पाच कटोरी पानी डाला है एक क्टोरी पानि एक्स्रा डाला है क्योंकि हम slow cas Sw ही राजमा को पकाएंगे तो इसलिए मैंने एक क्टोरी एक्स्रा पानि डाला है अब इसमे नमग डाल देते हैं Enlighties केaccordion especially नमग डाल दिया है मैंने इसमें इसको बंद करके हम दो सीटी लगाएंगे फुल फ्लेम पर उसके बाद हमें पूरे एक खंटे के लिए इसको छोड़ना है स्लो बिल्कुल स्लो गैस पर इसको पकाना है राजमा रेडी हो गए हमारे हरा धन्या डाल देते हैं इसमें सर्फ कर लेते हैं इसको तो दोस्तों एक बार मेरी बताई हुई इस रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजिएगा और बताईएगा इना उबाले राजमा की रेसिपी आपको कैसी लगी एक बार जरूर कमंड बोक्स में टिक कर बताईएगा थैंक य। प्लिस अबस्क्राइब मैं चैनल